So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है वो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पे एक्टिव सब्सक्राइबर हो तो आपको पता होगा कि मैंने प्रीवियसली एक वीडियो अपलोड किया था, जिस वीडियो में मैंने आपको स्कैनर की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू दिया था, पूरा एक्स वाई जेड जो भी था इन डिटेल। सो फ्रेंड आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस स्कैनर का डेमो, आखिर किस तरह से स्कैनर यूज़ किया जाता है, क्या क्या चीज़ें आपको फॉलो करना है, और बेसिकली अगर जिसको नहीं पता है आखिर ये स्कैनर जो है वो किस तरह से वर्क करता है, क्या क्या चीज़ें आपको फॉलो करना पड़ता है और ये स्कैनर कहाँ लगता है, ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको क्लियर हो जाएंगी और पूरा इन डिटेल में आपको समझ जाएगा आखिर ये स्कैनर किस तरह से यूज़ किया जाता है। अगर आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है, एक्स वाई जेड कुछ भी जीरो अगर आपका नॉलेज है, आपको पता है कि स्कैनर आता है बट किस तरह से यूज़ करना है, कहाँ पे इंफॉर्मेशन देखना है, कैसे देखना है, अगर कुछ भी नहीं पता है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और आपने एक बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किए हो। तो इसके बारे में पूरा आपको इन डिटेल समझाऊंगा, पूरा व्हीकल के अंदर टेस्ट करेंगे इसको लगा के किस तरह से यूज़ करना है, कौन सी एप्लीकेशन यूज़ करना है वो भी बता दूंगा। तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट आपको यहाँ मैं नहीं करता हूँ, मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड अभी ये स्कैनर लेके हम चलते हैं, व्हीकल के अंदर इंस्टॉल करते हैं, कहाँ करना है वो भी बताता हूँ, कहाँ पे ये स्कैनर लगता है, उसके बाद किस तरह से आगे की प्रोसेस रहती है, किस तरह से स्मार्टफोन में इसको कनेक्ट करना है, सब बताता हूँ। अभी चलते हैं और देखते हैं प्रैक्टिकल।
तो अभी हमने जैसे कि हमारा जो डिवाइस है उसे व्हीकल में मतलब अटैच कर दिया है। अब उसके बाद जो प्रोसेस है वो ये है कि आपको ब्लूटूथ के ऑप्शन में जाना है और यहाँ आपको इससे पेयर करना है। अब देख सकते हो यहाँ मैं सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ OBD2 करके आ चुका है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ आपको देखने को मिल रहा है एक पिन, मीन्स एक तरह से ये पासवर्ड है। अब पासवर्ड मैं आपको बता देता हूँ, कई सारे OBD2 में ये ऐसा ऑप्शन आता है। सबसे पहले ये दोनों को अगर ऐसा ऑप्शन आ रहा है तो आप टिक कर दो, और यहाँ जो पासवर्ड यूजुअली रहता है वो आपको 1234 ये पासवर्ड आपको डालना है। यहाँ देख सकते हो 1234 डाला हूँ। वैसे चार बार ज़ीरो भी रहता है यहाँ पे, बट यूजुअली ये 1234 ही ज़्यादा मैक्सिमम टाइम रहता है। अगर 1234 से आपका नहीं होता है तो आप चार बार ज़ीरो डाल के देख सकते हो। तो यहाँ मैं 1234 डाला हूँ और यहाँ ओके और यहाँ मैंने क्लिक कर लिया हूँ। अब देख सकते हो मेरे जो डिवाइस है, यहाँ मैं देखता हूँ OBD2, यहाँ मैं पेयर हो चुका हूँ। अब कहीं भी आपको नहीं जाना है, यहाँ आपको बैक करना है। उसके बाद आपके जो व्हीकल है उसका इग्निशन ऑन करना है। उसके बाद आपको चले जाना है आपके Torque Pro एप्लीकेशन में। Torque Pro ये एप्लीकेशन है। अब इसकी लिंक आपको मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन में। ये बेसिकली अगर आप प्ले स्टोर से लिए तो आपको पेड पड़ेगा और ढाई सौ या तीन सौ रुपये आपको पे करना पड़ेगा, बट मैंने आपको ये फ्री में दिया हूँ। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, ये एप्लीकेशन आप ले सकते हो। कई सारे ऑप्शन आपको इस एप्लीकेशन के अंदर मिल जाते हैं, सब मैं बताता हूँ एक एक करके। सबसे पहले मैं यहाँ मैं इग्निशन ऑन कर लेता हूँ। यहाँ देख सकते हो नीचे ऊपर लिख के आ रहा है नॉट सेटअप, मीन्स मैंने अभी इग्निशन ऑन नहीं किया हूँ। यहाँ मैंने अपने व्हीकल का इग्निशन ऑन कर लिया हूँ। अब मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ रियल टाइम इन्फॉर्मेशन में। तो अभी मैंने अपनी व्हीकल का इग्निशन ऑन किया हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ ऊपर आप देख सकते हो कनेक्टेड टू ECU ओके, ये लिख के आना चाहिए। अगर आप अच्छे से कनेक्ट हो गए हो आप देख सकते हो तो कनेक्टेड टू ECU यहाँ लिख के आना चाहिए। अभी यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दिखा रहा है, क्यों नहीं दिखा रहा है? कुछ कुछ यहाँ दिखा रहा है थोड़ा बहुत, बट जब मैं व्हीकल स्टार्ट करूँगा तो ये और ज़्यादा पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ एक्सेस कर लेगा। यहाँ मैं बैक जाता हूँ और यहाँ मैं अपनी व्हीकल का एक दो मतलब कॉइल के वायर निकाल के आता हूँ, उसके बाद आपको फॉल्ट कोड भी दिखाता हूँ मैं। सो फ्रेंड, मैंने अपने व्हीकल के कुछ जो कॉइल होता है इग्निशन कॉइल, उसके दो वायर वहाँ निकाल लिया हूँ। अब उसके बाद फॉल्ट कोड देखते हैं। देख सकते हो यहाँ इग्निशन कॉइल लिख के आ रहा है। मैंने अब भी यहाँ से वायर निकाल के आया हूँ, इसलिए यहाँ इग्निशन कॉइल का साइन यहाँ बन के आ रहा है। उसके कुछ कोड्स दिखा रहा है, आप देख सकते हो ignition coil A, ignition coil B ये दिखा रहा है। और ये तो ऐसी है बेसिकली वो पावर के लिए। तो अब ये अगर आपको ये समझ रहा नहीं है ये आखिर क्या है, ये क्या फॉल्ट कोड है, तो आपको एक फॉल्ट कोड पे क्लिक करना है और यहाँ आपको ऑप्शन दिख रहा है वेब लुकआउट। तो यहाँ आप वेब पे सीधा चले जाओगे और सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, आखिर ये कोड क्यों आ रहा है, इसका कैसे सोल्यूशन क्या है इस कोड का, ये सब चीज़ें। तो ये बात होगी कोड की। अब यहाँ कई सारी चीज़ें हैं, फ्यूल इकोनॉमी भी यहाँ आ जाती है। ये जब आपकी व्हीकल स्टार्ट होंगी उसके बाद यहाँ फ्यूल इकोनॉमी भी आप देख सकते हो, आपकी व्हीकल जो है वो कितना एवरेज आपकी व्हीकल दे रही है। ग्राफिकल फॉर्म में भी आपको मिल जाएगा, टेस्ट रिजल्ट मिल जाएगा, यहाँ फॉल्ट कोड और रियल टाइम भी आपको मैं अभी दिखा देता हूँ व्हीकल स्टार्ट करके। तो मैंने अभी मेरी व्हीकल को स्टार्ट कर लिया हूँ और आप देख सकते हो यहाँ ये जो है ये है आरपीएम, देख सकते हो यहाँ कितना रेवोल्यूशन पर मिनट यहाँ हो रहा है, देख सकते हो चेंज हो रहा है। अभी अभी मैंने अपनी व्हीकल को स्टार्ट किया हूँ। अब रियल टाइम उसमें भी चले जाता हूँ मैं। अब आप रियल, रियल टाइम में आप देख सकते हो कूलेंट का टेम्परेचर लाइव चल रहा है, वैक्यूम आप देख सकते हो, थ्रोटल देख सकते हो, स्पीड अभी मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ इसलिए स्टेबल गाड़ी खड़ी है एक जगह आइडल, इसलिए ये जीरो दिखा रहा है। जब ये रनिंग में आएंगी तो ये स्पीड भी चेंज होती रहेंगी। एक्सेलरेशन आप देख सकते हो, अभी मैंने कुछ भी एक्सेलरेट नहीं किया हूँ। रेवोल्यूशन भी आप देख सकते हो। अब मैं थोड़ा एक्सेलरेट करता हूँ और आप ये दोनों चीज़ों को देखना ध्यान से।
रेवोल्यूशन आप देख सकते हो, या आरपीएम इंक्रीज हुआ मैंने जब एक्सेलरेट किया तो। सारी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हो। अब मैं चले जाता हूँ फ्यूल इकोनॉमी में। फ्यूल इकोनॉमी में चले जाता हूँ मैं। एक चीज़ यहाँ दिखा रहा है वो है सी ओ टू प्रोड्यूस्ड, बाकी ऐसा कुछ दिखा तो नहीं रहा है, बट चेक करते हैं। हाँ, तो यहाँ अभी धीरे धीरे करके चीज़ें चेंज हो रही है। फ्यूल वेस्टेड करके आप देख सकते हो 0.01 लीटर आइडल में। इसको बेसिकली थोड़ा टाइम लगता है, ऐसा नहीं है कि आपने आपकी व्हीकल स्टार्ट कर ली है और एकदम से ये फ्यूल इकोनॉमी शो हो जाएंगी। जब आप थोड़े कुछ किलोमीटर चलाते हो उसके बाद पूरी करेक्ट इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिल जाएंगी। और ग्राफिकल मेथड में भी यहाँ आप देख सकते हो हर एक चीज़ें इसमें आपको मिल जाएंगी। अभी देख सकते हो धीरे धीरे हर एक वैल्यूज इसकी चेंज हो रही है। जब व्हीकल आपकी रनिंग में आएंगी, जब कुछ स्पीड पे आएंगी, तो ये काफ़ी अच्छी आपको रिपोर्ट मिल जाएंगी यहाँ से। तो आप आपकी फ्यूल इकोनॉमी भी चेक कर सकते हो। अब मैं डबल से चल जाता हूँ रियल टाइम इन्फॉर्मेशन में। अब देखते हैं, यहाँ देखो कूलेंट का टेम्परेचर डिफरेंट हो गया है, वैक्यूम स्पीड तो वही है, रेवोल्यूशन, ये सब चीज़ें वैल्यूज लाइव चेंज हो रही है। तो आप भी इसी तरह से इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो और हर एक चीज़ें आपको इस एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएंगी। इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, बिल्कुल फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हो, कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपको फ्री में प्रोवाइड किया हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। प्लीज़ इसे डाउनलोड करिए और इस एप्लीकेशन को यूज़ करिए। प्रो एप्लीकेशन है, हर एक फीचर्स इस एप्लीकेशन के अंदर आप सभी को मिलने वाले हैं।
सो फ्रेंड, जैसे कि आपने देखा हमने पूरी टेस्टिंग की है, क्या क्या चीज़ें आती है, किस तरह से इसे वर्क करना है, कहाँ पे लगता है ये, ये सब मैंने आपको बता दिया, कहाँ पे ये OBD2 port होता है, और जिसको नहीं पता था वो अच्छे से सीख गया होगा। बट बात आती है यहाँ एप्लीकेशन की, जो मैं, मैंने जो एप्लीकेशन यूज़ किया वो थी Torque Pro application. So friend, अगर वही एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से लेते हो, अगर इंस्टॉल करते हो, तो वहाँ आपको ढाई सौ रुपये पे करना पड़ सकता है और प-, करना भी पड़ेगा क्योंकि ये पेड एप्लीकेशन है। बट मैं आपको वही एप्लीकेशन फ्री में दे रहा हूँ, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से आप Torque Pro एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। ढाई सौ रुपये देने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं आपको वहाँ फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ से Torque Pro एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज आपको टॉर्क लाइट यूज़ करना पड़ेगा, बस उसमें आपको ज़्यादा कुछ फीचर्स नहीं मिलने वाले। Torque Pro आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन में है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, मैं कोई भी आपसे पैसा नहीं ले रहा हूँ, आप फ्री में डाउनलोड वहाँ से कर सकते हो और उस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। सो फ्रेंड, यही था इस स्कैनर का डेमो। काफ़ी अच्छा है, कंपेटेबल भी है और काफ़ी इजीली हमने एक एक इन्फॉर्मेशन भी हमारे व्हीकल की डायरेक्टली ECU से डायरेक्ट हमारे मोबाइल में चेक कर ली, वो भी रियल टाइम, जो कि बहुत अच्छी बात है। सिर्फ प्राइसिंग है इसकी साढ़े तीन सौ रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये में हमने हमारी व्हीकल पूरी स्कैन कर ली है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन डिटेल में आपको समझ भी गया होगा। कुछ अगर आपके डाउट है या फिर कुछ भी आपके क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हो, मैं हर एक डाउट आपके क्लियर कर देता हूँ और जो भी आपके क्वेश्चन है उसका रिप्लाई भी देता हूँ। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।